नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। देखिएगा, आपकी हथेली में जो ये जीवन की रेखा है, इससे निकल करके एक रेखा ऐसी जा रही है, फिर एक रेखा इसको काटती हुई हल्की टच करके ऐसी जा रही है, फिर एक रेखा देखेंगे ऐसी जा रही है, ऐसी जा रही है, और इनको भी ये रेखाएँ काट रही है और ये रेखा भी इस प्रकार से जा रही है। मानी एक सीधी में रेखा नहीं है, बिखराव की स्थिति में है और उसको भी कुछ रेखाएँ काट रही है। ये आपकी स्वास्थ्य की रेखा है, आपकी जो है बुद्ध की रेखा है, आपकी व्यापार की रेखा है। और जब रेखा ये इस प्रकार से होती है तो ये स्वास्थ्य के लिए अच्छे संकेत नहीं है। छोटी भी अगर जीवन में स्वास्थ्य से संबंधित कोई परेशानी आ जाए तो डॉक्टरी सलाह आपको अवश्य लेनी है, चीजों को इग्नोर नहीं करना है, नहीं तो ये गंभीर बीमारी की संभावनाओं को जन्म दे देगी। दूसरा, जब ये रेखा इस प्रकार की होती है तो ये धन के नुकसान को दिखाती है। ऐसे लोगों के पास धन कभी रुकता नहीं है, धन का संचय ऐसे लोग कभी नहीं कर पाते हैं। धन के मामले में ये लोग बीमारों अवस्था में आ जाते हैं, चाहे कितना भी इन लोगों के पास पैसा आ रहा हो, निश्चित तौर पे आपकी हथेली में कभी धन नहीं टिकेगा। हमेशा आप धन के लिए परेशान रहेंगे। स्वास्थ्य से संबंधित कोई न कोई परेशानी आपकी जीवन में हमेशा बनी रहेगी। ये इस चीज को दिखाता है, ठीक है ना। धन के नुकसान होने की संभावना को, घर परिवार में जबरदस्त कलह को दिखाता है। ऐसे लोगों को अपने दाम्पत्य जीवन का जो चरम सुख का भोग है, जो परिवार के चरम सुख का भोग है, जो कुटुंब के चरम सुख का भोग है, वो कहीं ना कहीं ये चीजें इन लोग तरसते रहते हैं, लेकिन इन चीजों का भोग नहीं कर पाते हैं, ठीक है ना। ऐसे जातकों को जीवन साथी से कहीं ना कहीं वो सुख नहीं मिल पाता है, मानी परिस्थितियाँ खड़ी हो जाती हैं। ये इस चीज को भी दिखाता है। तो आपको सबसे पहले इस चीज की ओर ध्यान देना है। आप कहेंगे कि जैसे ही इन्होंने हथेली पढ़ना शुरू किया वैसे ही कमी निकाल दी, क्योंकि ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अब इससे भी बड़ी एक और मेजर रेखा है आपकी हथेली में, जो कदम कदम पर आपके जीवन में मुश्किलें पैदा कर रही है। अच्छी भी चीजें हैं, बहुत अच्छी हैं, उनको भी दिखाता हूं, लेकिन जो वास्तविक प्रॉब्लम है वो दिखाता हूं, आपके सवालों को भी लेता हूं। यहाँ पे ध्यान से देखिएगा आप, ये आपकी हृदय की रेखा है, ये आपकी मस्तिष्क की रेखा है, ये आपकी जीवन की रेखा है, ये आपका निम्न मंगल है, ये आपका उच्च मंगल है, ठीक है ना। अब देखेंगे निम्न मंगल से एक रेखा इस प्रकार से जा रही है और हृदय रेखा पे मिल रही है, और यहाँ पे ये देखेंगे इस प्रकार से चीजों को बना रही है। मैं इस प्रकार से दिखाता हूँ, ये रेखा आ रही है इस प्रकार से। इसने देखिएगा सबसे पहले आपकी जीवन की रेखा को काट लिया, जबरदस्त रूप में है, फुल पावर जिसको कहते हैं। जब ये जीवन की रेखा को काटती है, इसका मतलब क्या है कि जीवन में कदम कदम पर मुश्किलों का व्यक्ति को सामना करना पड़ रहा है। अब यहां पे देखेंगे तो ये क्या कर रही है, मस्तिष्क की लकीर को काट रही है। कहीं ना कहीं व्यक्ति का तनाव जैसे खत्म ना हो रहा हो, व्यक्ति परेशानियों से जैसे मुक्ति नहीं ले पा रहा हो, मानी उसका चौबीसों घंटे तनाव चल रहा है, ये मस्तिष्क पे वार कर रहा है। तीसरा आप देखेंगे ये करियर और धन की रेखा को काट रहा है। मनी आपका जो है, चाहे पैसों का मामला हो, धन का मामला हो, चाहे रुपये पैसे का मामला हो, या रोटी रोजगार का मामला हो, आजीविका का मामला हो, भयंकर ये उतार चढ़ाव दे रहा है। अब ये लास्ट में क्या कर रहा है कि हृदय की रेखा को एक जबरदस्त चोट पहुंचा रहा है। मनी आपके रिश्ते, खासकर दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, परिवार का रिश्ता और कुटुंब का रिश्ता, इन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में ये दीवार खड़ी कर रहा है, ठीक है ना। अब देखिएगा यहां पे ये भयंकर चीजें करता है, गुणा का चिन्ह।
जब राहु का इस प्रकार से नेगेटिव प्रभाव जीवन पर पड़ता है तो आप चाहे नौकरी कर रहे हो या आप व्यापार कर रहे हो, ये धड़ाम से चीजों को गिराता है, ठीक है ना। दूसरा, ये आपको जो है धन हानि कराता है, व्यापार हानि कराता है, और कहीं ना कहीं इन चीजों में आप संभल गए तो फिर ये कर्जे में डालता है, ठीक है ना। व्यक्ति कर्जे के ऐसे दलदल में फंस जाता है कि उससे उबरना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। अब कहीं आप इससे बच गए, थोड़ा बहुत अपने जीवन को चला रहे हैं, तो फिर ये आपके रिश्तों से मनमुटाव कर लेता है, रिश्तों का सुख आपको नहीं आता है और ये कहीं ना कहीं वाद विवाद में आपको फंसाता है, कोर्ट कचहरी का मामला बनाता है। ये भी नहीं हुआ आपके जीवन में तो बड़ा सावधान रहे। फिर फिर ये क्या करता है कि रहस्यमय बीमारी व्यक्ति को देता है। व्यक्ति वो बीमारी कहाँ से आई है, उसका इलाज क्या है, किस प्रकार से वो ठीक होगी, ये पता नहीं चलता है, ठीक है ना। और इसी बीमारी में पूरा जीवन उसका निकल जाता है। ये आपकी हथेली में ये वाली रेखाएं और ये वाली रेखा बहुत मेजर रेखाएं हैं और इनके लिए मैं आपको उपाय दे रहा हूं। बहुत केयरफुल तरीके से उपाय करिएगा। निश्चित तौर पे थोड़ा समय तो लगेगा, लेकिन आपको जो है फायदा बड़ा अच्छा होगा। अब यहाँ पे देखिएगा, ये आपका अंगूठा है, यहाँ पे हड्डी बहुत ज़्यादा निकल चुकी है, ठीक। और यहाँ पे ये चीज़ें दिखाई दे रही हैं, जरा ध्यान से देखने की कोशिश करें हथेली को। जब ऐसी स्थिति बनती है और यहाँ पे ये क्लियर कोई भी चीज ना हो, ऐसी स्थिति बनती है तो ये जीवन काल में संघर्ष पैदा करता है, जीवन में धन हानि कराता है। ऐसे व्यक्तियों को व्यवसाय बड़ा सोच समझ कर करना चाहिए, ये व्यवसाय में नुकसान को दिखाता है। खासकर अगर व्यक्ति जल्दबाजी में कोई काम करता है, भावनाओं के वशीभूत होकर बड़ा निर्णय ले लेता है या उतावलापन दिखाता है, तो जबरदस्त धन हानि व्यक्ति की होती है, व्यापार हानि होती है। अगर व्यापार करते भी हैं तो पार्टनरशिप में ऐसे लोगों को व्यापार नहीं करना चाहिए। खूब मेहनत के बाद ही ऐसे लोगों के पास धन आता है और खासकर जीवन में धन कमाने की स्थिति लेट आती है। यहाँ पे जो स्थितियां सुधर रही हैं 57 ईयर से, सत्तावनवें वर्ष के मध्य से, मानी अप्रैल मई से आपकी स्थितियों में सुधार होना शुरू हो जाएगा और बहुत अच्छा समय आपका ठीक समय आने बैठ जाएगा तो आप उपाय जबरदस्त कीजिएगा, समय बहुत नजदीक है, अच्छा समय है, मानी पूरी तरह से चमत्कार आपके जीवन में दिखाई दे रहा है, परिवर्तन दिखाई दे रहा है, बहुत अच्छा। लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, पीठ का दर्द है, घुटने का दर्द है और कमर की प्रॉब्लम है, जिसे साटिका की प्रॉब्लम कहते हैं, इसकी संभावनाएं भी दिखाई दे रही है। तो योगा है, प्राणायाम है, इन चीजों को जरूर करें तो इन चीजों से आप बच के रहेंगे, ठीक है ना। ये चीजें स्पष्ट दिखाई दे रही है यहाँ पे। अब आपके सवाल को लेते हैं, उससे पहले एक बेहतरीन चीज आपकी हथेली में देख लेते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो ये आपकी मिडिल फिंगर है, उसका भाग है और ये मिडिल फिंगर है। इसका अनुपात देखें तो बहुत गजब का अनुपात है, बहुत सुंदर अनुपात है। इसका मतलब है, देखिएगा चाहे जीवन में कैसी भी परिस्थिति हो, लेकिन आपका जो मानसिक क्षमता है, मानसिक ताकत है, वो बेहतरीन रहेगी। और यहाँ पे ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है मिडिल फिंगर की तरफ। आपकी आध्यात्मिक ताकत भी बहुत अच्छी रहने वाली है। बृहस्पति का खूबसूरत प्रभाव इसमें पड़ रहा, बड़ा सुंदर, बड़ा लौकिक प्रभाव इसमें पड़ रहा है। इसका मतलब है स्वाभिमानी रहेंगे। जीवन में विवेक बहुत अच्छा रहने वाला है। और ऐसी स्थिति आ रही है, अपना तो चलेगा ही, दूसरों की भी आप खूब मदद करने वाले हैं, जिससे आपकी प्रतिष्ठा बढ़ेगी, आपको प्रसिद्धि की प्राप्ति होगी, मन प्रसन्न रहेगा और खुशनुमा माहौल बना रहेगा। ये स्थितियां आ रही हैं। दूसरों की मदद करना, बुद्धिमान बहुत अच्छे होंगे और जबरदस्त रूप में दिखाई दे रहा है कि आगे चलकर भाग्य का बहुत अच्छा साथ मिलने वाला है। स्पष्ट चीजें दिखाई दे रही है। अभी की स्थिति देखें तो हथेलियों का जो झुकाव है ये मिडिल फिंगर की तरफ दिखाई दे रहा है और इस रेखा के कारण इसमें बुरा प्रभाव पड़ रहा है। ऐसे में कई बार आप दुखी से हो जाते हैं, कई बार सब कुछ होते हुए भी खुशियों में बहुत ज्यादा कमी बनी रहती है। ये इन चीजों को भी दिखा रहा है यहाँ पे। अब चलते हैं आपके सवालों पर कि आपके सवाल क्या दिख रहे हैं। यहाँ आपने सबसे पहला प्रश्न पूछा है, अपना प्रमोशन कैसे होगा। देखिएगा यहाँ पे राहु का आपको पूरी तरह से उपाय करना पड़ेगा।
अगर आप विधिवत तरीके से राहु का पूरा उपाय कर लेते हैं और दिव्य सूर्य क्रिया, दिव्य योग ध्यान क्रिया साथ में पूरी तन्मयता से करते हैं तो थोड़ा सा टाइम तो लगेगा, लेकिन निश्चित तौर पे आपको प्रमोशन की प्राप्ति हो जाएगी। दूसरी बात आप लिखते हैं, दूसरा सवाल है आपका, पेंटिंग लाइन पर कैसे सफलता मिल सकती है? देखिएगा आपके जीवन में जो ग्रहण की स्थिति है ना, जो चीजों को रोक रखा है ना, वो यहाँ पे इसके कारण है। बाकी आपके ग्रह बहुत अच्छे हैं और यहाँ पे बता रहा है कम से कम दो साल के बाद ही किसी भी चीज में आपको बड़ी सफलता मिलेगी। अभी थोड़ा सा आपको इंतजार जरूर करना पड़ेगा, ये समय निकालना पड़ेगा। आप तीसरा प्रश्न पूछते हैं, धन आर्थिक स्थिति में कब से सुधार होगा? 57 ईयर के अप्रैल मई से आपके जीवन में धन के मामले में बड़ा सुधार होता हुआ दिखाई दे रहा है, स्टेबिलिटी आती हुई दिखाई दे रही है। हर समय सही निर्णय नहीं ले पाता हूं, ये आपकी हथेली में राहु के कारण है, जिसके कारण ये जीवन में उलझन दे रहा है, कंफ्यूजन की स्थिति प्राप्त करवा रहा है, आपको दुविधा में डाल रहा है और चीजों में विलंब और अड़चन देता हुआ दिखाई दे रहा है। दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें, आपको लाभ होगा। पेट की बीमारी आप लिखते हैं, मैंने सबसे पहले आपको यही चीजें बताई है कि इस रेखा की वजह से समस्याएँ बढ़ रही हैं, विशेषकर स्वास्थ्य को लेकर हमेशा प्रॉब्लम लगा रहता है, इसका कारण आपके जीवन में ये है। दूसरी बात, दाम्पत्य जीवन का सुख आपको नहीं मिल पाता है क्योंकि आपकी वाइफ आपसे थोड़ा अलग रहती है, तो इसका कारण भी कहीं ना कहीं आपका ये राहु है, इसको ठीक करिएगा, आपको बड़ा लाभ होगा। ये आपके सवालों के उत्तर थे, कुछ मेजर रेखाएँ थी वो हमने देखी है। अब हथेली के विश्लेषण पे चलते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा, अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना रहेगी और दयालु व्यक्तित्व आपके जीवन में बना रहेगा। कुछ ज्यादा मेहनत और परिश्रम करने पर ही चीजों में सफलता मिलेगी। यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा बनी रहेगी। इसके कारण कहीं ना कहीं जीवन में सफलता की प्राप्ति होगी।
दोनों उंगलियाँ यहाँ पे बराबर हैं, दोनों मिडिल फिंगर से छोटी दिखाई दे रही है। धन और यश की भूख है। पैसा और सम्मान जीवन में बहुत जरूरी हो गया है और अभी जीवन का मात्र लक्ष्य भी यही दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है। सबसे छोटी उंगली देखें तो पूरी तरह से झुक रखी है आपकी रिंग फिंगर की तरफ। धन कमाने की जबरदस्त ललक दिखाई दे रही है, लेकिन इसके ये पहले पूर्व तक नहीं पहुँच पा रही है। धन के प्रबंधन में, कागजों के रख रखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में बहुत ज़्यादा कमी दिखाई दे रही है। यहाँ तक नाखून बढ़ाएँ, ये कमियाँ अपने आप ठीक होने बैठ जाएँगी, आपको इसका लाभ बहुत अच्छा मिलेगा। यहाँ पे देखेंगे तो इस प्रकार से जो है आपकी हृदय रेखा बृहस्पति को केवल टच कर रही है। सुबह उठते ही तीन चीजों पे बहुत ज्यादा ध्यान जा रहा है। उठते ही फिजिकल बॉडी की तरफ, उठते ही धन की तरफ और उठते ही अपने कार्यों के विस्तार की तरफ ध्यान जाता हुआ दिखाई दे रहा है। आगे जाके लाभ होगा। यहाँ पे बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा रहेगा और कहीं ना कहीं विवेकवान व्यक्तित्व रहेगा। यहाँ पे चंद्रमा का ज्यादा प्रभाव पड़ रहा है और यहाँ पे इस प्रकार की चीजें दिखाई दे रही है, जो अगर आप देखेंगे इस प्रकार सा यव का आकार भी आपके करियर और धन की रेखा पे बन रहा है। तो इसमें पैसा टिकना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। धन के मामले में संघर्ष बना रहता है और चंद्रमा का जीवन रेखा पे सात में प्रभाव पड़े तो उतार चढ़ाव और अस्थिरता देता है। जन्म स्थान से दूर रहकर व्यक्ति सफलता की प्राप्ति करता है, लेकिन कर्म ऐसे करता है कि अंत में मोक्ष की प्राप्ति ऐसे व्यक्ति को मिलती है। यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि देखिएगा अट्ठावनवें वर्ष से एक से ज्यादा स्रोतों से धन कमाएँगे और यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इस प्रकार से धीरे-धीरे त्रिभुज भी बन रहा है। तो ये मनी मैनेजमेंट में आपको सुपर बनाएगा और जीवन में बड़ी सफलता हासिल करवाएगा। ये अभी बता रहा है कि अभी कम से कम दो वर्षों तक कोई ना कोई चिंता बनाए रखेगा और थोड़ा संघर्ष भी जीवन में रहेगा, इस चीज को दिखा रहा है। शुक्र की अगर स्थिति देखें तो वर्टिकल रेखाएँ उभर रही हैं, कार्य के प्रति जुझारूपन रहेगा। जिस कार्य को हाथ में ले लेंगे जब तक पूरा नहीं होता है तब तक छोड़ेंगे नहीं और ये चीज आपको बड़ी सफलता दिलाएगी। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहेंगी। नई चीज़ों के प्रति रुझान रहेगा, चाहे नई प्रकार का फैशन हो, नए प्रकार के कपड़े हों या नई प्रकार की कोई चीज़ें हों।
भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षण रहेगा, चाहे लग्जरी जीवन हो या अल्ट्रा लग्जरी जीवन हो या चकाचौंध हो या ग्लैमर हो। आगे जाके फायदा तो जो होगा <coughs> सॉरी, लेकिन इसमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है थोड़ा सा जाल बना हुआ। अभी किसी चीज को लेके बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, चिंताएँ भी बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, माने व्यक्ति का जीवन कहीं ना कहीं संकटों और कठिनाइयों के बीच में गुजर कर रहा है। लाख प्रयास करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी जिस प्रकार का सुख मिलना चाहिए उस सुख से वंचित हैं। तो इन चीज को ठीक करने के लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें, आपको बड़ा लाभ होगा। साथ में दिव्य सूर्य क्रिया करना भी ना भूलें। निम्न मंगल और उच्च मंगल अगर हम देखें तो पराक्रम जीवन में बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा, कोई भी आपसे मिलेगा तो वो भी कंफर्टेबल फील करेगा। यहाँ पे देखेंगे तो आगे चलकर जो आपकी प्रोग्रेस लाइनें हैं वो बहुत शानदार हैं, बल्कि दो स्रोतों से धन का आगमन को भी दिखा रहा है। आगे जहाँ सांसारिक सुख जबरदस्त मिलेगा, वहीं पारिवारिक सुख मिलने की संभावना भी अच्छी दिखाई दे रही है। मान सम्मान प्रतिष्ठा भी बहुत अच्छी रहेगी। आपका शनि बहुत अच्छा है, कोई खराब नहीं है। आपको राहु से अगर बच जाते हैं तो लाभ होगा। सूर्य थोड़ा दबा हुआ है, तो वर्तमान में जो प्रयास आपके द्वारा किए जा रहे हैं अभी उन प्रयासों में पूरी सफलता नहीं मिल पा रही है। जो मेहनत आप कर रहे हैं, जो परिश्रम आप कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो क्रेडिट है, वो आपको उस रूप में नहीं मिल पा रहा है। अगर हम करें जो आपके अंदर जो क्वालिटी है, जो योग्यता है, उस तरह से चीज़ें उभर कर नहीं आ पा रही है, निखर के नहीं आ पा रही है। आपको एक सहजता से, एक सरलता से रास्ता नहीं मिल पा रहा है। तो एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, विधिवत तरीके से करीबन चार से छह महीने तक जरूर करें। अगर आप विधिवत तरीके से ये करते हैं तो यकीनन सूर्य के अच्छे परिणाम आपके जीवन में आएंगे। जहां आपका शारीरिक स्वास्थ्य बेहतरीन होने बैठ जाएगा, वहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट हो जाएगा और आपका जीवन सहजता से चलने बैठ जाएगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, जीवन की खुशहाली हो, जीवन का उत्साह हो, जीवन की ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ बनी रहेंगी। दिव्य सूर्य क्रिया वास्तव में जरूर करिएगा।
आपका बुद्ध बहुत अच्छा है और बुद्ध में जो ये खड़ी रेखाएं हैं, एक तो सेवा भाव बहुत अच्छी दे रही है, दूसरा कहीं ना कहीं आपके बारे में बता रही है कि एक से ज़्यादा भाषाओं के जानकार हैं। अगर बोलना नहीं भी जानते होंगे तो समझना जरूर जानते हैं। तीसरा, आपकी व्यापारिक बुद्धि बहुत अच्छी है और बुढ़ापे के अंतिम क्षण तक अपने हाथ का पैसा अपने पास रहेगा। आपका वाणी की ताकत भी बहुत अच्छी रहेगी और कम्युनिकेशन स्किल्स के दम पे सफल होंगे, ये दिखाई दे रहा है। आपका चंद्रमा अगर देखें हम, थोड़ा कहीं पे बहुत ज़्यादा उभर गया है, कहीं पे बैठ गया है, तो चंद्रमा थोड़ा खराब स्थिति में है और चंद्रमा जब खराब होता है तो व्यक्ति का मन गड़बड़ रहता है, व्यक्ति मानसिक परेशानी से ग्रसित रहता है। कई बार ऐसा व्यक्ति बहुत ज़्यादा भावुक होता है या इमोशनली परेशान हो जाता है। चंद्रमा इस प्रकार से अनबैलेंस होता है तो मन अच्छा नहीं रहता है और जब मन अच्छा नहीं रहता है तो हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो सही नहीं होता है और पेट भी हमारा सही नहीं होता है। चंद्रमा इस प्रकार से नेगेटिव हो जाए तो माँ का सुख भी पूरी तरह से नहीं मिल पाता है और नींद आने में व्यक्ति को दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो इसका भी मैं उपाय दे रहा हूँ। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है, उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं। आप करने की कोशिश करें, निश्चित रूप से आपको अच्छा फायदा होगा। लेकिन कितना होगा, कितने समय बाद होगा, ये इस पे डिपेंड करेगा कि आप उपायों को किस प्रकार से करते हैं और उसके प्रति कितनी श्रद्धा रखते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।